नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Aman Prayas GK, जिसमें जैसा कि फ्रेंड्स आज है आपका 14 अक्टूबर। 14 अक्टूबर को आपका aai junior executive का एग्जाम था, जो कि 3rd shift का भी एग्जाम आपका समाप्त हो गया है। तो 3rd shift में आपके जो 35 जीके जीएस के प्रश्न पूछे गए थे उनमें से अधिकतम रियल प्रश्न मुझे प्राप्त हो गए हैं। तो उन सभी प्रश्नों को देखेंगे, साथ में उससे जुड़े संभावित कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स को भी देखेंगे जो आपके एग्जाम के लिए लाभदायक सिद्ध होगा। ठीक है, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। इससे पहले चैनल पर अगर अपने हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसका जो PDF है आपको टेलीग्राम पर भेज दिया गया है, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर एक बार वहां से ज्वाइन जरूर हो जाइएगा। ठीक है, तो देखिए पहला जो प्रश्न आपसे जो पूछा गया है 14 अक्टूबर 3rd shift का, वो पूछा गया है कि जो लोसंग जो उत्सव है वो आपका किस राज्य में मनाया जाता है। ठीक है, लोसंग उत्सव के बारे में पूछा गया था फ्रेंड, तो ये आपका सिक्किम में मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिक्किम हो जाएगा। सिक्किम में भी बात करें कौन से जनजाति के द्वारा, तो सिक्किम में दोस्तों एक आपका भुटिया जनजाति रहता है, उसके द्वारा ही आपका ये लोसंग उत्सव है जो कि आपका मनाया जाता है। जिस प्रकार हम लोग का जो नव वर्ष होता है वो आपका 1 जनवरी को जिसे हम लोग नव वर्ष मनाते हैं, उस प्रकार सिक्किम में सिक्किम के जो लोग हैं वो आपका नव वर्ष के तौर पर लोसंग उत्सव है जो कि आपका मनाते हैं। ये प्रतिवर्ष दिसंबर के महीने में आयोजित किया जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, लोसंग हो जाएगा। इसके अलावा भी और कुछ उत्सव आपको याद रखना है, फेस्टिवल याद रखना है तो याद कर लीजिएगा। एक आपका बिहू याद कर लीजिए जो कि आपका असम का है। बिहू के अलावा अगर आपको याद रखना है तो हॉर्नबिल याद रख लीजिए, हॉर्नबिल जो कि दोस्तों आपका कहाँ का है, नागालैंड का है। ठीक है, नागालैंड का है। इसके अलावा भी और क्या याद रखिएगा, तो और भी बहुत सारे फेस्टिवल हैं, जैसा कि आपका खर्ची पूजा क्या याद रख लीजिएगा, खर्ची पूजा जो कि दोस्तों आपका कहाँ मनाया जाता है, तो ये दोस्तों आपका त्रिपुरा का है। इस प्रकार करके और भी फेस्टिवल है, जैसा कि आपको बता दें तो हम लोग वीडियो के अंत में देख लेंगे और भी फेस्टिवल को अगर आप लोग को आ गया होगा तब। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि म्यांमार भारत के भारत म्यांमार से भारत की कौन सी राज्य की सीमा नहीं लगती है। पूछा गया था कि म्यांमार जो है उससे भारत की कौन सी राज्य की सीमा नहीं लगती है। ठीक है, नहीं लगती है पूछा गया था, तो हम लोग देख लेते हैं कौन कौन सी सीमा है जो कि लगती है, उसके अनुसार आप लोग उसका राइट आंसर कर लीजिएगा, ये आपके एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो म्यांमार की बात करेंगे तो म्यांमार से दोस्तों आपका अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगती है। अरुणाचल प्रदेश के अलावा बात करेंगे तो आपका मिजोरम की सीमा भी आपका कहाँ से लगती है, आपका अरुणाचल प्रदेश से भी लगती है। इसके अलावा मिजोरम की बात करेंगे तो मिजोरम के अलावा दोस्तों आपका मणिपुर की सीमा लगती है। मणिपुर के अलावा दोस्तों आपको बात करेंगे तो आपका नागालैंड की सीमा है जो कि आपका म्यांमार से लगती है। ठीक है, तो ये दोस्तों हम हम लोग बात कर लिए आपका म्यांमार का। ठीक है, इसके अलावा फ्रेंड्स हम लोग उन सभी उन सभी देशों से देख लेते हैं, उन सभी देशों से जो आपका जो भारत का अंतर्राष्ट्रीय भारत का जो सीमा है लगता है, क्योंकि आपके एग्जाम में है जो कि पूछा गया है तो टॉपिक को कवर करना हमारा कर्तव्य बनता है। तो सबसे पहले देखिए आपका हम बात कर लेते हैं आपका अफगानिस्तान का। ठीक है, तो अफगानिस्तान की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका जम्मू कश्मीर का जो सीमा है वो दोस्तों आपका लगता है। ठीक है, इसके अलावा हम लोग बात करते हैं भूटान का। भूटान की बात करेंगे तो इससे दोस्तों कौन कौन सा सीमा लगता है भारतीय राज्यों में, तो ये दोस्तों आपका एक वेस्ट बंगाल का सीमा यानी कि पश्चिम बंगाल का। इसके अलावा सिक्किम का सिक्किम का जो आपका सीमा है वो भी लगता है। सिक्किम के अलावा दोस्तों आपका अरुणाचल प्रदेश का सीमा लगता है, यूपी से अरुणाचल प्रदेश याद रखिएगा, ठीक है, आंध्र प्रदेश मत याद कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपका असम का सीमा भी आपका कहाँ से लगता है, भूटान से लगता है। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं बांग्लादेश का। बांग्लादेश से कौन कौन सा सीमा आपका लगता है, तो बांग्लादेश से फ्रेंड्स आपको बता दें इससे भी दोस्तों आपका वेस्ट बंगाल का सीमा लगता है, ठीक है। वेस्ट बंगाल के अलावा आपका इसका मिजोरम का सीमा लगता है, ठीक है। मिजोरम के अलावा दोस्तों आपका मेघालय का भी सीमा आपका बांग्लादेश से लगता है। मेघालय के अलावा बात करेंगे तो आपका त्रिपुरा का सीमा लगता है। त्रिपुरा के अलावा आपका असम का भी सीमा आपका बांग्लादेश से लगता है, ठीक है। इसको एक बार देखते चलिएगा। इसके अलावा चाइना की बात करते हैं हम लोग, तो चाइना से दोस्तों आपका जम्मू कश्मीर का सीमा तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है, चाइना का सीमा। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश का भी सीमा आपका जम्मू कश्मीर से लगता है। इसके अलावा उत्तराखंड का सीमा लगता है। इसके अलावा आपका सिक्किम का भी सीमा लगता है, सिक्किम का भी सीमा लगता है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश का भी सीमा आपका चाइना से लगता है। इसके अलावा म्यांमार की बात हम लोग कर लिए हैं, तो हम लोग बात करेंगे अब नेपाल का। नेपाल की बात करते हैं तो नेपाल से दोस्तों आपका बिहार का सीमा लगता है, ठीक है। बिहार के अलावा आपका उत्तराखंड का भी सीमा लगता है। उत्तराखंड के अलावा उत्तर प्रदेश का भी सीमा लगता है। उत्तर प्रदेश के अलावा सिक्किम का सीमा लगेगा। सिक्किम के अलावा दोस्तों आपका वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल का सीमा लगेगा। इसके अलावा एक आपका बच गया पाकिस्तान, तो पाकिस्तान से आपका जम्मू कश्मीर का सीमा, जम्मू कश्मीर के अलावा पंजाब का भी सीमा लगता है। पंजाब सीमा के अलावा आपका राजस्थान का भी लगता है। राजस्थान के अलावा आपका गुजरात का भी सीमा है जो कि आपका पश्चिम बंगाल से लगता है। इस बात को भी आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो आपके लिए भी इंपॉर्टेंट हैं। इसके अलावा हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट जो प्रश्न आपसे पूछा गया है कि इंटरनेशनल जो मदर लैंग्वेज डे है वो आपका कब मनाया जाता है, तो इंटरनेशनल जो मदर लैंग्वेज डे है वो आपका 21 फरवरी को मनाया जाता है। तो राइट आंसर आपका 21 फरवरी हो जाएगा। इसके अलावा पूछा गया नालंदा विश्वविद्यालय आपका किस राज्य में स्थित है, तो नालंदा विश्वविद्यालय की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका भारत के बिहार प्रांत का एक बिहार प्रांत में एक आपका जिला है नालंदा, वहीं पर ये स्थित है आपका, जिसका मुख्यालय आपका बिहार शरीफ पड़ता है। नालंदा विश्वविद्यालय की बात करेंगे तो प्राचीन इतिहास के लिए आपका विश्व प्रसिद्ध आपका विश्वविद्यालय था, जिसे कि किसने जला दिया था, बख्तियार खिलजी के द्वारा जला दिया गया था, पूरी पूरी तरह से इसका विध्वंस कर दिया गया था। इसका जो स्थापना है किसके द्वारा किया गया था, तो श्री गुप्त के द्वारा इसका स्थापना है किया गया था नालंदा विश्वविद्यालय का। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया तूतीकोरिन तूतीकोरिन बंदरगाह आपका किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो तूतीकोरिन बंदरगाह की बात करेंगे फ्रेंड्स तो आपका किस राज्य में स्थित है, तो देखिए तूतीकोरिन बंदरगाह दोस्तों आपको यहाँ पर जैसे दिखा दिख रहा होगा आपका जो 12 या 13 प्रमुख बंदरगाह है उनमें से एक आपका बंदरगाह है, ये दोस्तों आपका तमिलनाडु में स्थित है। तो इसका राइट आंसर आपका तमिलनाडु हो जाएगा। इसे 11 जुलाई 1974 को एक प्रमुख बंदरगाह है जो कि आपका घोषित किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, तमिलनाडु हो जाएगा। इसके अलावा बात कर लेते हैं दोस्तों हम लोग हम लोग भारत में कुछ कुल जो महत्वपूर्ण बंदरगाह हैं, कुल महत्वपूर्ण बंदरगाहों की बात करते हैं तो तेरह बंदरगाह हैं। वो कौन कौन से बंदरगाह है फ्रेंड्स, हम लोग उसको एक बार देख लेते हैं, ठीक है, जो कि आपके एग्जाम में आ ही रहा है तो एक बार देखना है जो कि आपका बनता है, ठीक है। तो देखिए जो चेन्नई बंदरगाह है वो दोस्तों आपका कहाँ पर स्थित हो जाएगा, चेन्नई। तो चेन्नई बंदरगाह तो नाम से आपको लग रहा होगा ये आपका तमिलनाडु में हो जाएगा, यहीं पर देख लेते हैं। तमिलनाडु के अलावा दोस्तों आपका कोची बंदरगाह, कोची बंदरगाह की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका कहाँ पर होगा, तो ये भी दोस्तों ये दोस्तों आपका केरल में स्थित है कोची बंदरगाह। इसके अलावा इन्नौर बंदरगाह की बात करेंगे, अगर आपसे पूछा जाए एक कुछ दिया जाएगा, इन्नौर बंदरगाह कहाँ स्थित है, तो ये भी दोस्तों आपका तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। इन्नौर बंदरगाह तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। ये आपका भारत का पहला को कॉपरेटिव बंदरगाह है, इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा कोलकाता बंदरगाह तो पश्चिम बंगाल में होगा। कांडला को याद कर लीजिए, कांडला बंदरगाह की बात करेंगे तो कांडला बंदरगाह दोस्तों आपका कहाँ स्थित है, गुजरात में स्थित है कांडला बंदरगाह, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं हम लोग मंगलोर बंदरगाह का, तो मंगलोर भी आप लोग जानते होंगे, मंगलोर बंगलोर, ठीक है, इससे रिलेट करके याद रखिएगा। तो मंगलोर बंदरगाह आपका कर्नाटक में स्थित है। इसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बंदरगाह है, बार बार पूछा जाता है, मोरमुगाओ बंदरगाह। मोरमुगाओ बंदरगाह ये स्थित कहाँ पर हो जाएगा, तो ये दोस्तों आपका स्थित हो जाएगा आपका गोवा में, ठीक है। कहाँ पर स्थित होगा, गोवा में स्थित होगा। इसके अलावा मुंबई बंदरगाह तो महाराष्ट्र में होगा। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू आपका जो बंदरगाह है वो भी महाराष्ट्र में होगा। इसका नाम बदल कर रखा गया है ना, ए बंदरगाह अभी हाल ही में इसका नाम बदल दिया गया है, इसका नाम रखा गया है हवा सेवा नेवी बंदरगाह, ठीक है। ये आपका कहाँ पर है, महाराष्ट्र में है। इसके अलावा पारादीप बंदरगाह कहाँ पर होगा, पारादीप बंदरगाह ये दोस्तों आपका उड़ीसा में है, पारादीप बंदरगाह, ठीक है, कहाँ पर है, उड़ीसा में से। इसके अलावा तूतीकोरिन बंदरगाह हो गया, विशाखापट्टनम बंदरगाह पूछेगा तो ये दोस्तों आपका आंध्र प्रदेश में है विशाखापट्टनम बंदरगाह, इसको भी याद रखिएगा विशाखापट्टनम बंदरगाह। पोर्ट ब्लेयर दोस्तों आपका अंडमान निकोबार में स्थित है। तो ये आपका प्रमुख तेरह बंदरगाह हैं जो कि आपके एग्जाम में इसी से रिलेटेड है, इर्द गिर्द प्रश्न जो कि बनते हैं। इसके अलावा सबसे अधिकांश बंदरगाह की बात करेंगे कौन से राज्य में है, तो सबसे अधिकांश बंदरगाह दोस्तों आपका महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में जो बंदरगाहों की संख्या है वो दोस्तों आपका पचास है, ठीक है। इसके अलावा आपका गुजरात में है, गुजरात में बंदरगाहों की जो संख्या है वो फ्रेंड्स आपका कितना है, चालीस है, ठीक है, इतना याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट जो प्रश्न आपसे पूछा गया है वो पूछा गया है ताशकंद समझौता से कि ताशकंद जो समझौता आपका हुआ है वो आपका किस वर्ष हुआ था। तो ताशकंद समझौता पहली बात किसके किसके बीच हुआ है, तो ये आपका भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था। दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को हुआ था, इसका बात को भी याद रखिएगा। ये एक आपका शांति समझौता था। इस समझौते पर जो हस्ताक्षर हुआ था या करने वाले जो प्रधानमंत्री थे, हमारे प्रधानमंत्री तत्कालीन उस समय के लाल बहादुर शास्त्री थी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री अयूब खान की लंबी वार्ता के उपरांत ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को ताशकंद सोवियत संघ वर्तमान उज्बेकिस्तान में पड़ता है, वहाँ पर ये समझौता जो कि किया गया था। ओके, नेक्स्ट आपका है पहला व्यावसायिक हवाई जहाज़ कौन सा था। तो पहला व्यवसायिक हवाई जहाज़ की बात करेंगे तो आज से 114 साल पहले 17 दिसंबर 1903 के दिन राइट बंधुओं ने ऑरविल और विल्बर ने उत्तरी कैरोलिना में राइट फ्लाई नामक विमान से सफल उड़ान भरी थी, ठीक है। लेकिन ये आपसे नहीं पूछा गया था, आपसे पूछा गया था पहला व्यवसायिक हवाई जहाज़ के बारे में, तो इसका आंसर है जो कि मिल नहीं पाया है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आपके ऑप्शन में क्या क्या दिया गया था, ठीक है। ऑप्शन बता दीजिएगा तो इसके, इससे हम लोग को क्या होगा, आसानी हो जाएगा इसका आंसर ढूँढने में, ठीक है। नेक्स्ट आपका पूछा गया कि फाइनेंशियल लिटरेसी डे कब मनाया जाता है, तो फाइनेंशियल लिटरेसी डे की बात करेंगे, ये फ्रेंड्स पूछा गया था आपका कब मनाया जाता है फाइनेंशियल लिटरेसी डे, ठीक है। तो इसका भी ऑप्शन जो कि आपका मिल नहीं पाया है, तो आप लोग इसका ए जो राइट आंसर है आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताने का प्रयास कीजिएगा। लेकिन जो आपका नेशनल जो फाइनेंस फाइनेंशियल अवेयरनेस डे है, ठीक है, लिटरेसी डे तो नहीं मिल पाया है, लेकिन आपका फाइनेंशियल अवेयरनेस डे है वो फ्रेंड्स आपका मनाया जाता है आपका 25 अप्रैल को, ठीक है, 25 अप्रैल को मनाया जाता है नेशनल वाला, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर सहायता कीजिएगा। इसके अलावा आपका नेशनल जो फाइनेंशियल लिटरेसी मंथ है मनाया जाता है वो दोस्तों आपका अप्रैल मंथ को आपका नेशनल फाइनेंशियल लिटरेसी मंथ के रूप में घोषित है जो कि आपका किया गया है, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो पूछा गया था who won A T D next A T D award 2023, ठीक है। तो ए टी डी अवार्ड 2023 की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका एन टी पी सी को मिला है, तो इसका राइट आंसर आपका एन टी पी सी हो जाएगा। N T P C limited the country largest power generating company has been honoured with the A T D best award 2023 by the association for the talent development A T D. USA this is, this is the sixth time that NTPC Limited has the on the on this award for the domo, demonstrating enterprises success in the field of talent development. Okay. Next आपका पूछा गया मानसीराम किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है, तो मानसी जो पर्वतमाला है वो दोस्तों आपका खासी पर्वतमाला में स्थित है। भारत के मेघालय राज्य में शिलोंग पठार पर स्थित है। यहाँ पर जो बारिश आपका होता है पूरे विश्व में सबसे अधिक बारिश आपका यहीं पर होता है। नेक्स्ट आपका है कि तुषार मेहता को सोलिसिटर जनरल बनाया गया था, वही पूछा गया था कितने वर्षों के लिए बनाया गया है, तो इनको फिर से आपका तीन वर्षों के लिए इनको अपॉइंट किया गया है, तो तीन और वर्षों के लिए, तो इसका राइट आंसर तीन वर्ष हो जाएगा। क्या है वर्तमान में, तो सोलिसिटर जनरल है, ठीक है। नेक्स्ट आपका पूछा गया कि माउंट मणिपुर राष्ट्रीय उद्यान है जो कि किस जिले में स्थित है, तो इस प्रकार का कोई क्वेश्चन पूछा गया था, तो मणिपुर तो शायद क्वेश्चन में ही था, तो राइट आंसर भी आपका मणिपुर ही होगा, ठीक है। लेकिन आपका अगर पूछा गया होगा केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, तो ये भी दोस्तों आपका मणिपुर राज्य के बिष्णुपुर जिले में है। अगला है साहित्य अकेडमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन है, तो साहित्य अकेडमी पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपकी अमृता प्रीतम जी हैं, जो कि एक भारतीय उत्कृष्ट पंजाबी लेखक और कवि थे और साहित्य अकेडमी पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला है, तो अमृता प्रीतम इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका है वो पूछा गया वो पूछा गया आपका कि सैंडल पिंक है जो कि कहाँ स्थित है, सैंडल पीक, तो सैंडल पीक की बात करेंगे तो दोस्तों आपका अंडमान द्वीप समूह में स्थित है, तो इसका राइट आंसर आपका अंडमान द्वीप समूह हो जाएगा। 732 मीटर का उच्चतम बिंदु है, अंडमान द्वीप समूह का सबसे ऊंचा बिंदु आपका सैंडल पीक ही है।
अगला है कि जनधन योजना ने महिलाओं का प्रतिशत कितना है, तो जनधन जो योजना आपका हुआ था उसमें जो कुल खाते खुले हैं उसमें से आपका छप्पन फीसदी जो खाता खुला है वो आपका महिलाओं का खुला है, तो इसका राइट आंसर आपका छप्पन फीसदी हो जाएगा। अब, अब अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे वो पूछा गया था आपका, चलिए वो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि उन्नीस सौ अड़तालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता है जो कि किसने किया था, ठीक है। तो उन्नीस सौ अड़तालीस का जो आपका कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था, आज़ादी के बाद पहला अधिवेशन था, ठीक है, इसकी जो अध्यक्षता है वो दोस्तों आपका पटाभी सीतारमैया के द्वारा किया गया था। यह अधिवेशन आपका जयपुर में हुआ था और आज़ादी के बाद ये आपका पहला सत्र था, ठीक है, आज़ादी के बाद ये पहला सत्र था। इसके अलावा उन्नीस सौ सैंतालीस में आपका कांग्रेस का कोई भी अधिवेशन नहीं हुआ था। और कांग्रेस का अधिवेशन उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। उन्नीस सौ छियालीस की बात करेंगे तो इस समय के जो आपके अध्यक्ष थे वो आपके सुचेता कृपलानी थे, ठीक है, सुचेता कृपलानी इस समय के अध्यक्ष बने थे। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करते हैं हम लोग, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना है वो दोस्तों आपका अठारह सौ पचासी में होता है। अठारह सौ पचासी में आपका एन हेक्टोहिम के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा अठारह सौ पचासी का जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ था वो दोस्तों आपका कहाँ पर हुआ था, तो ये आपका मुंबई में हुआ था, ठीक है, उस समय आपका बम्बई था, इस बात को भी याद रखिएगा। इसके अलावा इसके जो अध्यक्षता है कौन किए थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने, व्योमेश चंद्र बनर्जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता किया गया था, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था question related to foreign direct investment से पूछा गया था। इसके अलावा एक क्वेश्चन आपका चोल टेम्पल से पूछा गया था, हालांकि वो क्वेश्चन शायद मिल गया है, उसको भी हम लोग देखेंगे अभी, ठीक है। तो ये प्रश्न आपसे पूछा गया था। और भी को क्या कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया उसको एक बार हम लोग देखते चलते हैं। तो देखिए एक क्वेश्चन आपका पूछा गया कि इंडिया, यहाँ पर हम लिख देते हैं, पीडीएफ में आपका नहीं मिल पाया है तो आप लोग यहाँ से नोट डाउन कर लीजिएगा, या ज़रूरत पड़े तब, नहीं तो माइंड में ही नोट डाउन कर लीजिएगा। एक आपका पूछा गया था India first three D printed humanoid robot के बारे में पूछा गया था कौन सा है, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा वो क्या होगा, तो आपका मानव हो जाएगा, ठीक है। मानव नाम है आपका first India first three D printed humanoid robot का, तो इसका राइट आंसर आपका मानव हो जाएगा, इसको भी याद रखिएगा। ये आपका बना था आपका दो हज़ार चौदह में, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका space museum in which state, ठीक है। स्पेस स्पेस म्यूजियम के बारे में पूछा गया था कि कौन से राज्य में आपका है, तो आपका जो India first private space science museum है वो दोस्तों आपका हैदराबाद में स्थित है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, हैदराबाद हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन आपका पूछा गया चोल टेम्पल इज लोकेटेड, इस प्रकार का कोई क्वेश्चन पूछा गया था। चोल टेम्पल के बारे में पूछा गया था। तो देखिए चोल टेम्पल है जो, जो कि दोस्तों आपका जो चोल आपका राजवंश था उसके द्वारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो टेम्पल है बनाया गया था आपका बृहदेश्वर टेम्पल, ठीक है। बृहदेश्वर जो टेम्पल है वो दोस्तों आपका कहाँ पर स्थित है, ये आपका तंजावुर में स्थित है। तंजावुर में भी दोस्तों आपका कहाँ पर हो, तंजावुर भी कहाँ पड़ता है, तो ये आपका तमिलनाडु में पड़ता है, ठीक है। तो बृहदेश्वर टेम्पल आपका तंजावुर में, इसे ही राजराजेश्वर टेम्पल के नाम से भी आपका जाना जाता है, इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था आपका ए ए आई का, ए ए आई है जो कि आपका फॉर्म का हुआ था, ए ए आई आपका एग्जाम ही हो रहा है, तो इसका जो पहले तो फुल फॉर्म जान लीजिए आप लोग क्या होता है, जो लोग को नहीं मालूम है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया आपका इसका फुल फॉर्म होता है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ठीक है। इसका जो स्थापना है वो दोस्तों आपका कब हुआ था, तो इसका स्थापना आपका एक अप्रैल 1955 को, सॉरी 1995 को आपका इसका स्थापना होता है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ पंचानवे हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया। इसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछा गया था आपका कि what is the meaning of, ठीक है। जो क्वेश्चन नहीं लिखा गया है PDF में शायद नहीं मिल पाया होगा, तो आप लोग PDF भेज दिया गया है पहले ही, तो ये सब क्वेश्चन को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा या माइंड में याद कर लीजिएगा। एक क्वेश्चन पूछा गया तो what is the meaning of the W, ठीक है, W in I C C W, ठीक है, इसमें आपका मीनिंग पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर क्या होगा उसको जान लीजिए। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपका आई सी सी डब्ल्यू का, देखिए इसका पहले तो फुल फॉर्म जान लीजिए क्या होता है आपका, इंटर इंट्रोपरेबल, ठीक है, इंट्रोपरेबल कार्डलेस कैश विड्रॉल, ठीक है, ये आपका इसका फुल फॉर्म होता है। तो इसी में से आपका डब्ल्यू का मीनिंग पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर आपका विड्रॉल हो जाएगा, ठीक है। ये जो आपका आई सी सी डब्ल्यू है आपका भारतीय रिजर्व बैंक है, जो कि आर बी आई भारत के सभी बैंक एटीएम में यूपीआई का उपयोग करके एक इंटरपोरेबल कार्ड कम कार्ड नगद की निकासी सुविधा शुरू करने का योजना बनाया है। आई सी सी डब्ल्यू लेन देन के लिए निकासी सीमा नियमित on source on S ATM की सीमा के अनुरूप होगा, ठीक है। तो ये सभी प्रश्न आपके आज के थर्ड में पूछे गए थे। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे लेकिन नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते चलिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।